Hello everyone, welcome back to my channel. हम यहाँ बिल्कुल ठीक है और उम्मीद है कि आप भी अपनी फैमिली के साथ हैप्पी एंड हेल्दी होंगे। तो आज है अयांश के स्कूल का फर्स्ट डे, सेकंड ग्रेड में आज उसका पहला दिन होगा। तो रोज से थोड़ा आज मैं जल्दी उठ गई थी। उठकर मुझे करना था बच्चों का बाथरूम क्लीन, तो बस क्लीनिंग वगैरह करके मैंने शावर लिया है और फिलहाल रेडी होकर आ गई हूँ किचन में। वैसे कल रात में ही आयांश ने बता दिया था कि लंच में आज वो पास्ता लेकर जाएगा, तो लंच के लिए पास्ता मैंने ऑलरेडी बॉईल होने के लिए रख दिया है। साथ ही थोड़ी सब्जियां भी कट कर ली और फिलहाल पास्ता बनाने के लिए यहाँ मैं गर्म ऑयल में एक टेबलस्पून कद्दूकस किया हुआ गार्लिक भून रही हूँ। गार्लिक को बस हमें हल्के ब्राउन होने तक भूनना है। एंड then जैसे ही लहसुन भून गए, मैंने तड़के में अपनी सब्जियां ऐड करना शुरू कर दिया। तो सब्जियों में सबसे पहले मैंने थोड़ी सी बारीक कटी हुई जुकीनी और ब्रोकली ऐड किया है। देन तेज आंच पर इन्हें दो से तीन मिनट भूनने के बाद मेरे पास थोड़े फ्रोजन वेजिटेबल्स थे, तो उन्हें भी मैंने वेजिटेबल पास्ता बनाने के लिए तड़के में ऐड कर लिया। और अब इन सारी सब्जियों को थोड़ी देर के लिए धीमी आंच पर ढककर हम पकने देंगे। एंड then जैसे ही सब्जियां 50% तक कुक हो जाए, सब्जियों में हमें अपने मसाले ऐड करना है। तो पास्ता बनाने के लिए सब्जियों में मैंने स्वाद अनुसार नमक, इटालियन सीजनिंग, ड्राई पार्सली और ब्लैक पेपर ऐड किया है। अब इन सारे मसालों को सब्जियों में अच्छी तरह मिलाकर सब्जियों को धीमी आंच पर थोड़ी देर और पकने दे। एंड then जैसे ही सब्जियां 80% तक कुक हो जाएगी, सब्जियों में हम एक मीडियम साइज के टमाटर की प्यूरी ऐड करेंगे। प्यूरी को सब्जियों में अच्छी तरह मिक्स कर मैंने अपनी सब्जियों में यहाँ फ्लेवर के लिए थोड़ा सा रेड पेपर भी ऐड किया है। वैसे हल्का फुल्का स्पाइसी मेरे बच्चे खा लेते हैं। तो अब टमाटर के भुनने तक और सब्जियों में से तेल अलग होने तक यहाँ मैं अपनी सब्जियां धीमी आंच पर ढककर पकाऊंगी। साथ ही पास्ता भी बॉईल हो गया था तो उसे भी स्ट्रेन कर मैंने एक साइड में रख दिया। और यहाँ अब मैं सब्जियों में पास्ता सॉस ऐड कर रही हूँ। सो मेरे पास रघु ब्रांड का क्लासिक अल्फ्रेडो सॉस रखा हुआ था, सो अपने पास्ता में फ़िलहाल मैं यही ऐड कर रही हूँ। वैसे वाइट पास्ता सॉस की रेसिपी मैंने ऑलरेडी आपके साथ शेयर की है, तो अगर आपको उस व्लॉग का लिंक चाहिए होगा तो मैं आपको कमेंट बॉक्स में प्रोवाइड कर दूंगी। बाकी सॉस को सब्जियों से अच्छी तरह मिलाकर सॉस में मैंने पास्ता ऐड कर दिया। एंड then दो से तीन मिनट के लिए धीमी आंच पर पास्ता को मैंने ढककर कुक किया है। और जब आपका पास्ता बनकर तैयार हो जाए, पास्ता में ऊपर से ड्राई पार्मेजन चीज़ और पार्सली ऐड कर ले। That's it. Ayansh का लंच तैयार कर रात में जो बर्तन मैंने डिशवॉशर में लगाए थे उन बर्तनों को फिलहाल मैं उनकी जगह पे रख रही हूँ, ताकि लंच बनाने में जितने भी बर्तन निकले हुए हैं और अभी जो भी निकलेगी उन्हें तुरंत ही मैं डिशवॉशर में धुलने रख दूँ। सो किचन में बर्तनों का क्लटर नहीं होगा। और बस किचन क्लीन कर मैं आयांश को उठाने ही जा रही थी कि स्मैन पहले ही उठ गया। और वैसे भी अब जल्दी स्मैन के भी स्कूल शुरू हो जाएंगे, फिलहाल तो उसके ओपन हाउस की तैयारी चल रही है, तो स्मैन को भी स्कूल जाते हुए आप जल्दी ही देखोगे।
भैया कहाँ हैं? भैया को उठाया आपने?
बाय। चलो आज उठाते हैं। Ayansh, it's your first day of school.
Great.
Great. <laughs> उठ जाओ फिर, चलो चलो उठ जाओ। अराउंड एट थर्टी तक अयांश के स्कूल स्टार्ट हो जाते हैं, तो मॉर्निंग में आजकल मैं उसे सेवन तक उठा रही हूँ। सो एट फिफ्टीन तक हम स्कूल जाने के लिए घर से निकल जाए। बाकी स्कूल काफ़ी पास में है तो hardly seven to eight minutes ही लगते हैं मुझे अयांश को स्कूल तक ड्रॉप करने में। सो फिलहाल दोनों बच्चों को रेडी कर मैंने उन्हें उनकी मॉर्निंग की मिल्क दी है पीने के लिए, साथ ही यहाँ वॉफल्स बना रही हूँ। सो ब्रेकफास्ट में आज बच्चे खाएंगे वॉफल्स हनी के साथ। और जब तक बच्चे ब्रेकफास्ट कर रहे हैं मैं यहाँ अयांश का लंच पैक कर रही हूँ। वैसे बचपन से ही मैंने अपने दोनों बच्चों को वार्म फूड ही खिलाया है, तो अगर Lunch Box में फूड ठंडा हो जाए तो बच्चे फूड अच्छे से नहीं खाते। सो लंच के लिए जो भी मैं कुक करती हूँ उसे मैं थर्मस के Lunch Box में ही पैक कर रही हूँ। सो लंच ब्रेक तक फूड वार्म ही रहे। सो लंच में आज मैंने अयांश को वेजिटेबल पास्ता, एक न्यूट्री बार, कुछ ग्रेप्स और चेरीज दी है जिनके सीड्स मैंने ऑलरेडी निकाल लिए। बाकी अयांश के बैग में यहाँ मैं उसका लैपटॉप और चार्जर रख रही हूँ जो कि उसे स्कूल से लास्ट ईयर ही मिल गया था। इनके अलावा स्कूल के जो भी सप्लाई होते हैं वो तो ऑलरेडी स्कूल में हमने दे दिया है, सो बच्चों को हर दिन कैरी नहीं करना पड़ता। और साथ ही उसके पानी की बॉटल भी रख दी।
Do you wanna say anything to भैया? Say all the best.
Happy birthday, भैया।
आज अयांश के स्कूल का पहला दिन था, तो स्कूल जाने के लिए जब वो रेडी हो गया मैंने दोनों बच्चों के साथ में कुछ पिक्चर्स ले ली हमारे मेमोरीज के लिए। एंड then around आठ दस तक हम स्कूल जाने के लिए घर से निकल गए। वैसे अयांश को ड्रॉप करने स्मैन भी साथ ही गया था और अयांश के स्कूल शुरू होने के नेक्स्ट डे ही उसका सेवेंथ बर्थडे आने वाला था बारह अगस्त को। सो अपने भाई के बर्थडे को लेकर स्मैन आज काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड है। उसे अयांश के लिए कुछ गिफ्ट्स लेने थे। सो अयांश को स्कूल ड्रॉप कर स्मैन को लेकर मैं वॉलमार्ट आ गई। सो स्मैन को अयांश के लिए जो भी लेना होगा वो खुद पिक कर लेगा। खैर मुझे भी वॉलमार्ट से कुछ सब्जियां और दूध लेना था। सो स्मैन को उसके पसंद के टॉयज दिलाकर मैंने अपनी भी ग्रॉसरी कर ली। वैसे स्मैन ने जो अयांश के लिए लिया है वो सारी चीज़ें मैं आपको अयांश के बर्थडे व्लॉग में दिखाऊंगी, जो कि जल्दी ही मैं आपके साथ शेयर करूंगी। हाय अमरजीत, आज दूध लेने आई थी तो सोचा कि यहाँ के मिल्क से रिलेटेड आपके जो भी डाउट्स है आज वो सारे ही डाउट्स क्लियर कर दूँ। सो दूध का जो मैं गैलन लेती हूँ वो एक गैलन अराउंड थ्री एंड हाफ लीटर यानी कि साढ़े तीन लीटर का होता है। सो ऐसे अराउंड तीन गैलन्स हमें एक हफ्ते में लग जाते हैं, जो कि एक हफ्ते में दस से ग्यारह लीटर हो जाएगा। और ये दूध होमोजेनाइज्ड और पैस्चराइज्ड होता है, यानी कि इस दूध को एक हाई टेम्परेचर पर बॉईल करके then ठंडा करके पैक करते हैं ताकि गैलन के दूध जल्दी ख़राब ना हो। वैसे अगर आपने इस दूध के गैलन को एक बार खोल दिया तो इसमें जो दूध है उसे आपको सात से दस दिन के अंदर कंज्यूम करना होता है, वरना दूध खराब हो जाएगा। सो ये दूध कच्चा दूध नहीं होता, ऑलरेडी बॉइल्ड है। खैर एक गैलन तो हमारे यहाँ दो से तीन दिन ही चलता है, तो जब भी मैं ग्रॉसरी के लिए जाती हूँ कम से कम दो गैलन्स दूध जरूर लाती हूँ। सो चार से पाँच दिन तक दूध के बारे में मुझे सोचना ना पड़े।
फाइनली शॉपिंग हो गई और फिलहाल वॉलमार्ट से निकलकर मैं जा रही हूँ अपने एक फ्रेंड से मिलने उसके घर। कुछ दिनों के लिए मेरी फ्रेंड आउट ऑफ कंट्री जाने वाली है। सो जाने से पहले राधिका ने मेरे लिए कुछ प्लांट्स प्रोपोगेट करके रखे थे, तो उन्हीं प्लांट्स को मैं जा रही हूँ लेने, साथ ही उससे मिलना भी हो जाएगा।
This is a Chinese money plant. It needs a lots of bright light. So uh, wherever the light is, he will bend that way. So sun goes this way, he will bend on this side. So you have to keep rotating the pot. This is called global green. The foliage is so different in each color. Look, so tiny, so cute. ये neon pothos है, ये global green है. And ये वाला है Monstera Adansonii. में से रूट निकलेंगे.
ओके, तो अभी इसे मैं कप में ही रखूँगी, राइट?
Okay. कप में रखो, जार में रखो, आपने वो मनी प्लांट रखी है ना फ्रिज में, ऐसे ही रखो तो भी निकल जाएंगे रूट्स।
Hmm,
एंड then जब आ जाए ना रूट्स, तब आप प्लांट में, um,
this one I was looking for.
so now you have it.
Yes.
<laughs> You can play with anything you want. Go ahead and play. That's fine. No worries. But जब रूट्स आएंगे ना तब आप ऐसे ही सोल में रख देना, ठीक है? एंड इसको बोलते हैं frosted peperomia. That's what it is. ये बड़े हो जाएंगे leaves and it will give you shimmer. You see the shimmer on this?
Mm-hmm.
It's so pretty. And this one is Scindapsus. ये भी um, इसी की ही जीन है, पाथोस की जीन है, लेकिन थोड़ी you see the leaves has um, velvety feelings on it.
Mm-hmm. Yeah.
So this one is very little bit tricky, but I know you can do this. <laughs> You can do this. एक बास्केट में तीन रखे, ये वाला and then ये वाला and then the the one that I gave you, Manjuala.
Mm-hmm. See the neon one. Yeah.
So this one I will cut after I come back and then I'll give you that too.
Sure.
This is um Marble Queen Pothos. ये सब pothos है.
घर आने में मुझे 9:30 हो गए थे, तो आकर तुरंत ही मैंने ब्रेकफास्ट बनाना शुरू कर दिया। यहाँ मैं एवाकाडो का स्प्रेड बना रही हूँ जिसे हम ब्रेड के साथ खाएंगे। सो एवाकाडो स्प्रेड के लिए मैंने यहाँ हरी मिर्च, हरा धनिया, एक बारीक कटा हुआ टमाटर और सॉल्ट ऐड कर इन सारी सब्जियों को मैश कर लिया। एंड then इस मिक्सचर में एक राइप एवाकाडो को भी ऐड कर सभी को अच्छी तरह मिलाना है। साथ ही फ्लेवर के लिए थोड़ा लेमन जूस भी ऐड कर ले। That's it. Lemon juice add करने से एवाकाडो का कलर ज़्यादा चेंज नहीं होगा। अब इसे हम टोस्ट किए हुए ब्रेड पर लगाकर खाएंगे। और हस्बैंड के लिए साथ में मैंने थोड़ा ऑरेंज जूस भी लिया है। प्लस मैं उनको यहाँ मैंने कुछ फ्रूट्स दिए हैं, साथ ही एक टोस्ट किए हुए ब्रेड में थोड़ा सा बटर लगा दिया। सो ऐसे ही जल्दी में अगर मुझे कोई हेल्दी सा मील बनाना हो तो मोस्टली मैं इस तरह सब्जी या बीन्स का स्प्रेड बनाकर ब्रेड के साथ लेती हूँ, या उनसे सैंडविच वगैरह बनाकर हमारा ब्रेकफास्ट हो जाता है। सो जिन स्टेम में ऑलरेडी रूट्स आ गए हैं उन्हें प्लांट करने के लिए फ़िलहाल मेरे पास कोई पॉट नहीं है, मुझे लेना होगा। सो जब भी नेक्स्ट टाइम बाहर जाऊँगी पॉट्स ले आऊँगी। बाकी जिन स्टेम में अभी प्रॉपर रूट्स नहीं निकले हैं उन्हें मैं पानी से भरे हुए ग्लास जार में रख रही हूँ ताकि कुछ दिनों में उनमें रूट्स निकल आए। और जो प्लांट्स ऑलरेडी पॉट में है फिलहाल मैं उन्हें सनलाइट में रख रही हूँ। Then इन सारे प्लांट्स को मैं थोड़े बड़े साइज के क्ले पॉट में ट्रांसफ़र करूँगी।
Hi Sangeeta, I hope you are doing well. So आपके ही तरह मेरे कुछ और व्यूवर्स भी जानना चाहते हैं मेरे ससुराल और मायके के बारे में, इसलिए आपके क्वेश्चन का आंसर मैं अपने व्लॉग में ही दे रही हूँ ताकि बाकी लोग भी जान सके। सो, मायका मेरा मुंबई में है, मैं वहीं बॉर्न हुई हूँ और अपना मास्टर्स भी मैंने वहीं कंप्लीट किया था। इवन मेरी वेडिंग भी वहीं हुई है, लेकिन ससुराल है मेरा बरेली यूपी में। वैसे मेरे पेरेंट्स, मेरे दादाजी, मेरे नाना जी, मेरी पूरी फैमिली सुल्तानपुर यूपी से बिलोंग करती है, लेकिन मेरे पर दादाजी के ज़माने से हम मुंबई रहते हैं। सो दिल से तो मैं मुंबई कर हूँ। जितना मैं मुंबई में रही हूँ और जितना मैं मुंबई को जानती हूँ उतना मैं इंडिया के किसी भी स्टेट के बारे में नहीं जानती। हाँ, लेकिन जानने की बहुत इच्छा है। सो आप लोग भी कमेंट कर मुझे अपने स्टेट के बारे में ज़रूर बताएं।
One plus five.
Six.
Very good.
Three plus four, seven.
Good. Perfect. Next.
Five plus three, eight.
One plus four.
Five.
Six plus two.
Eight.
Good.
कल रात में मैंने अराउंड एक कप सूखे मटर भिगाए थे। सो अभी लंच में मटर की दाल बनाने के लिए मैंने एक कप ओवरनाइट भिगाए हुए मटर में अराउंड चार से पाँच कप पानी ऐड कर मटर में स्वाद अनुसार हल्दी और नमक डालकर मीडियम आंच पर कुकर की चार से पाँच सीटियाँ ले ली। अब मैं यहाँ लगा रही हूँ मटर की दाल में तड़का। सो मटर की दाल बनाने के लिए गर्म तेल में एक चम्मच राई, जीरा, दो हरी मिर्च, अराउंड एक कप बारीक कटा हुआ प्याज और करी लीव्स का तड़का लगाएं। जब प्याज थोड़ा भून जाए हमें तड़के में बारीक और लंबे आकार में कटा हुआ जिंजर और गार्लिक ऐड करना है। चाहो तो अदरक और लहसुन आप कद्दूकस करके भी डाल सकते हो। देन जैसे ही प्याज के साथ अदरक लहसुन भी भूनकर गोल्डन ब्राउन हो जाए, तड़के में हम अपने मसाले ऐड करेंगे। तो मसालों में यहाँ मैंने हींग, हल्दी, लाल मिर्च और गरम मसाला ऐड कर मसालों को 30 सेकंड तक धीमी आंच पर भून लिया। इसके बाद तड़के में दो मीडियम साइज का बारीक कटा हुआ टमाटर ऐड करें, साथ ही स्वाद अनुसार नमक भी डालें। साथ ही टमाटर को हमें मसालों के साथ अच्छी तरह मिलाना है। मसालों में से तेल अलग होने तक टमाटर को स्लो टू मीडियम आंच पर भूनें और जैसे ही आपके मसाले भून जाए, मसाले में बॉईल किया हुआ मटर की दाल ऐड कर दाल को मसालों में अच्छी तरह मिलाएं। देन ढककर 10 मिनट के लिए धीमी आंच पर दाल को पकने दें और जैसे ही दाल में एक उबाल आए, दाल में हरा धनिया ऐड कर ले और बस स्वाद से भरपूर दाल तड़का बनकर तैयार हो जाएगा। वैसे लंच में आज मुझे मटर की दाल के साथ रोटी और चावल भी बनाने हैं। चावल मैंने ऑलरेडी भिगा कर रखे थे, तो दाल के बनते ही कुकर में मैंने चावल चढ़ा दिया। साथ ही फ्रिज में अलग तरीकों की बहुत सारी सब्जियां रखी हुई थी, तो दाल बनाते समय मैंने ऑलमोस्ट सारी ही सब्जियों को लंबे आकार में बारीक कट कर लिया है। और अब इन सारी सब्जियों को सिंपली मैं तेज आंच पर ढककर पकाने वाली हूँ। इसमें कोई भी मसाला ऐड नहीं करूँगी, केवल नमक और काली मिर्च पड़ेगी। सो तेज आंच पर चलाते हुए सारी सब्जियों को मैं केवल 80% तक ही कुक करूँगी ताकि सब्जियां खाते समय थोड़ी क्रिस्पी लगे। और सिर्फ पाँच मिनट में मेरी सब्जी बनकर तैयार हो गई। सो कभी कभार अगर मुझे समझ में ना आए कि क्या सब्जी बनाऊं तो मैं इसी तरह सिंपली सारी सब्जियों को मिलाकर तेज आंच पर सौटे कर देती हूँ। तो दाल और चावल के साथ इस तरह की सब्जियां खाने में बहुत ही मज़ेदार लगती है। और बस रोटियां बनाने के साथ हमारा लंच बनकर हो गया तैयार। वैसे आज का लंच तो मैंने काफ़ी सिंपल बट हेल्दी बनाया था। तो अगर आपको ऐसे ही सिंपल लाइफस्टाइल और रूटीन व्लॉग देखना पसंद है और मेरे व्लॉग देखना आपको अच्छा लगता है तो इस व्लॉग को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। और आप में से काफ़ी लोग पूछ रहे थे कि इस बार मैंने अपने किचन गार्डन में कोई सब्जियां वगैरह उगाई है या नहीं, तो जी हाँ, काफ़ी कुछ लगाया है इस बार मैंने, लेकिन सोचा कि पहले मेरे गार्डन में कुछ सब्जियां आ जाए, then मैं आपको अपने किचन गार्डन का कंप्लीट टूर कराऊं। सो ये रहा मेरा वेजिटेबल गार्डन। सो गार्डन के शुरुआत में ही मैंने एक बेजल प्लांट लगाया है, then उसके पीछे सेम रॉ में आपको दो शिमला मिर्च के प्लांट्स दिख रहे होंगे, जिनमें फ़िलहाल काफ़ी बेल पेपर्स आए हैं। सो इस बार मैंने जितने भी कलर्स के बेल पेपर होते हैं वो सारे ही लगा दिए अपने गार्डन में। इवन पर्पल कलर का बेल पेपर भी आपको लगा हुआ दिखाई देगा, जो कि मैंने पहली बार देखा, वरना तो मुझे बस रेड, येलो, ऑरेंज और ये जो हरे वाले शिमला मिर्च होते हैं उनके बारे में ही पता है। और शिमला मिर्च के पीछे हरी मिर्च का पौधा आपको लगाया हुआ दिखाई देगा, इसमें भी काफ़ी मिर्च लगे हैं, लेकिन ये अमेरिकन मिर्च है, बिल्कुल भी तीखे नहीं होते। सो फिलहाल तो इसे हम सैलेड की तरह ही यूज़ कर रहे हैं। इसके जस्ट बगल में मैंने लगाया है एक प्लांट का पौधा, जिसमें ऑलरेडी दो से तीन एक प्लांट आपको लगे हुए दिखाई दे रहे होंगे। सो बैंगन का पौधा इस बार मैंने पहली बार लगाया और लगाने के कुछ दिनों बाद ही मैंने नोटिस किया कि इसके जो पत्ते हैं उसमें बारीक बारीक होल दिखाई दे रहे हैं। सो या काइंड ऑफ बीटल्स या फ्लीज होते हैं, जिन्हें एक प्लांट के पत्ते खाना बहुत ही पसंद है। सो मेरे केवल इसी प्लांट पर बग्स हो गए थे। खैर ये जो बग्स होते हैं ये सब्जी को बिल्कुल भी टच नहीं करते, इन्हें सिर्फ पत्ते खाना पसंद है। लेकिन then Google करने के बाद इस पूरे प्लांट पर मैंने नीम ऑयल और वाटर से स्प्रे किया। सो अब जो नए पत्ते आपको दिख रहे होंगे उनमें बिल्कुल भी बग्स नहीं है। बाकी इनके जो बग्स है उन्हें बाकी प्लांट्स में कोई इंटरेस्ट नहीं है। सो बाकी मेरे जितने भी प्लांट्स है बिना कुछ यूज़ किए वो काफ़ी हेल्दी है। Then एक प्लांट के बगल में ये जो तीन से चार पौधे मैं आपको दिखा रही हूँ, ये सारे ही डिफरेंट कलर के बेल पेपर के प्लांट्स है, जिनमें अभी तक सिर्फ फ्लावर्स आए हैं। I think so सितंबर तक इनमें भी सब्जियां लग जाएगी। और ये जो छोटा सा पौधा आप देख रहे हो, इसमें कल तक एक पर्पल कलर का बेल पेपर लगा हुआ था, जिसने इस मैन को कुछ ज़्यादा ही अट्रैक्ट किया। सो कल ही इस मैन ने पर्पल वाला बेल पेपर तोड़ लिया, लेकिन मोमेंट मैंने कैप्चर कर लिया था ताकि ये सब्जी मैं आपके साथ भी शेयर कर पाऊँ। सो मेरे पूरे किचन गार्डन में ये मेरा सबसे ज़्यादा फेवरेट पौधा है, इसकी पत्तियाँ मुझे बहुत ही ज़्यादा पसंद है। तो शिमला मिर्च के जस्ट बगल में ये सुंदर सा एक प्लांट जो आपको दिखाई दे रहा है, ये प्लांट है ग्रीन बीन्स का। इसमें आती है हरी फलियाँ। ऑलरेडी कुछ फलियाँ तो लग गई है, वैसे अब तो ये पौधा और भी ज़्यादा बड़ा और घना हो गया है, प्लस इसमें बीन्स भी बहुत लगते हैं। Then इसके बगल में मैंने तीन से चार डिफरेंट काइंड ऑफ टमाटर के प्लांट्स लगाए हैं। वैसे जब ये क्लिप मैं रिकॉर्ड कर रही थी तब टमाटोज़ के प्लांट में केवल फ्लावर्स आए थे, लेकिन आज दो हफ्ते बाद काफ़ी टमाटर भी लग गए हैं। वैसे ये क्लिप मैंने ली थी ग्यारह अगस्त को, सो किसी दिन फिर से अपना गार्डन में आपको नई सब्जियों के साथ दिखाऊंगी। टमाटर के जस्ट बगल में कुछ लाल मिर्च के पौधे हैं। I think so यहाँ सारे डिफरेंट काइंड ऑफ मिर्च के पौधे ही लगे हुए हैं। जब इनमें मिर्च आएगी then पता चलेगा कि कितने डिफरेंट तरीकों के मिर्च मैंने लगाए हैं। और सब्जियों के अलावा मैंने कुछ फूलों के प्लांट्स भी लगाए हैं। वैसे यहाँ इतने फूलों के पौधे नहीं हैं। फूलों के पौधे मोस्टली मैंने अपने फ्रंट यार्ड पर लगाया है, तो अगर आपको फ्रंट यार्ड का टूर करना है कमेंट कर मुझे ज़रूर बताना। इनके अलावा जुकिनी और स्क्वाश के प्लांट्स भी आपको मेरे गार्डन में दिखाई देंगे।
अब तो इनमें भी काफ़ी फ्लावर्स आ गए हैं। सो या आई थिंक सो सितंबर तक सारे ही प्लांट्स में सब्जियां आ जाएगी। सो हमारे किचन गार्डन का जो भी अपडेट होगा आपके साथ मैं नेक्स्ट मंथ ज़रूर शेयर करूँगी। वैसे तीन चार सब्जियां तो कल मुझे स्मैन के साथ तोड़नी पड़ी, लेकिन इस सीज़न की पहली हार्वेस्टिंग ऑफिशियली मैं आपके साथ आज शेयर कर रही हूँ। सो चलिए फ़िलहाल जितनी भी सब्जियां रेडी है उन्हें तोड़ लेते हैं। सो अपनी फर्स्ट हार्वेस्टिंग से आज मुझे कुछ ग्रीन बीन्स मिले हैं और एक एक प्लांट का साइज़ काफ़ी बड़ा हो गया था तो मैंने उसे निकाल लिया, बाकी दो को अभी टाइम है। प्लस काफ़ी सारे शिमला मिर्च और हरी मिर्च तोड़ी है मैंने। सो ये रहा मेरा फर्स्ट हार्वेस्ट मेरे अपने किचन गार्डन से। फिलहाल तो इनमें काफ़ी मिट्टी लगी है, अभी इन्हें घर के अंदर पहले क्लीन करूँगी, देन आपको दिखाती हूँ। तो इन सारी सब्जियों को अच्छी तरह धोकर फ़िलहाल तो मैंने फ्रिज में रख दिया। देन इवनिंग में इन्हीं में से कुछ वेजिटेबल्स को लेकर मैंने वेज नूडल्स बनाया था। वैसे अभी जो क्लिप आप देख रहे हो ये डिनर टाइम की है। पर्पल कलर के बेल पेपर को लेकर मैं काफ़ी क्यूरियस थी कि वो अंदर से कैसा होगा। ये तो मैंने कल ही तोड़ने के बाद फ्रिज में रख दिया था। सो कट करने के बाद आप देख सकते हो इसका कलर अंदर से हरा है और खाने में तो ये सारी सब्जियां सुपर क्रिस्पी थी। सो अपने फर्स्ट हार्वेस्ट की कुछ सब्जियों से मैंने बनाया था वेज नूडल्स। बाकी एक प्लांट वगैरह मैं दो दिन के बाद बनाऊंगी। सो यही कर रही हूँ मैं आज का vlog and. I really hope कि आपको आज का ये प्यारा सा व्लॉग पसंद आया होगा। सो अगर व्लॉग पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और कमेंट कर इस व्लॉग के बारे में अपनी राय जरूर शेयर करना। अब जल्दी ही नए व्लॉग के साथ मिलूंगी, तब तक अपना ख्याल रखें। और आप में से जो भी अपने अपनों को बर्थडे विश करना चाहते हो, इस व्लॉग के नीचे जो पहला कमेंट होगा बर्थडे स्पेशल का, उसमें अपने लव्ड वंस का नाम कमेंट कर देना। नेक्स्ट व्लॉग में मैं उन्हें विश कर दूंगी।